हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ सभी फिट होंगे। प्यारे बच्चों, आज की इस वाले वीडियो में हम लोग exercise 1d के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी जो मेन क्वेश्चन आप कह सकते हो, इन्हें सॉल्व करना सीखेंगे। बाकी प्रीवियस वाले वीडियो में मैंने आपको 1 2 3 सॉल्व करना सिखाया था। इस वीडियो में हम लोग 4 और उसके आगे क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं, जहाँ पर आपको प्रूव करना है कि ये जो नंबर दिए हुए हैं ना, ये इरेशनल है। कैसे प्रूव किया जाएगा अभी मैं आपको सिखाऊंगा। फिलहाल Question Number जो जो 4 है वहाँ पर रूट सिक्स का वैल्यू बोल रहा है कि इसको हम लोग को इरेशनल प्रूव करना है, तो इसको आप डायरेक्ट प्रूव कर सकते हो। आप क्या करना कि रूट सिक्स का जो हमारा वैल्यू है आप लॉन्ग डिवीजन मेथड से निकाल देना, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर सिखाया था, Question Number 3 में सिखाया था ना रूट टू का वैल्यू निकालना लॉन्ग डिवीजन मेथड से, वैसे ही सेम टू सेम आप रूट सिक्स का वैल्यू निकालना और आप लोग 3-4 डिजिट तक मैक्सिमम डेसिमल के बाद निकालना। तो देखना कि हमारा जो आंसर है वो टर्मिनेट भी नहीं हो रहा है और रिपीट भी नहीं हो रहा है, है ना, नॉन रिपीटिंग नॉन टर्मिनेटिंग है, इसलिए रूट सिक्स जो होगा हमारा इरेशनल हो जाएगा। इसमें ज़्यादा आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, ये सिंपल सॉल्व हो जाएगा हमारा। बाकी आप लोग अगर जो पिछला अगर आपने वीडियो देखा होगा ध्यान से, तो उसमें मैंने आपको पेज नंबर 27 में जो हमारा टाइप 3 एक दिया हुआ था, ये टाइप 2 या टाइप 3 में था हमारे पास कि इरेशनल नंबर क्या होते हैं, तो उसके 3-4 टाइप दिए हुए थे। तो उसमें टाइप 2 या टाइप 3 मैंने आपको समझाया था कि जो रूट सिक्स हो गया, रूट थ्री हो गया, रूट फाइव हो गया, इस टाइप के नंबर जो होते हैं हमारे पास वो इरेशनल होते हैं। तो आप लोग डायरेक्ट वो स्टेटमेंट लिख करके भी इसको इरेशनल प्रूव कर सकते हो। लेकिन हम लोग यहाँ पर इसमें ध्यान नहीं देंगे, मेन इस टाइप से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, इसमें ध्यान दो। इसमें बोल रहा है कि प्रूव करना है टू रूट थ्री जो है हमारा वो एक इरेशनल नंबर है। गिवन है हमें कि रूट थ्री जो होगा वो इरेशनल नंबर होगा। रूट थ्री हमारे पास इरेशनल नंबर है, लेकिन हमको प्रूव करना है कि ये जो पूरा कंप्लीट नंबर है ये भी इरेशनल है। तो कैसे प्रूव किया जाएगा, आइए समझाता हूँ आपको। तो देखो यहाँ पर हमारे पास जो नंबर दिया हुआ है वो दिया हुआ है टू प्लस रूट थ्री। अब हम लोग क्या करेंगे, मान लेंगे let two plus root three जो है इज़ अ रैशनल नंबर, ये एक रैशनल नंबर है, हम लोग मान लेते हैं कि ये हमारा एक रैशनल नंबर है, ठीक है, एग्ज्यूम कर लेते हैं इसको, ठीक है। तो अब यहाँ पर अगर हमारे पास ये अगर एक रैशनल नंबर हमने मान लिया तो टू प्लस रूट थ्री जो होगा इसका वैल्यू क्या होगा, पी बाई क्यू के बराबर होगा, क्योंकि हम जानते हैं कोई भी rational number P by Q के फॉर्म में होता है। इतना समझ में आ गया आपको कि हमने इसको माना है कि ये रैशनल नंबर है, लेकिन आगे चलकर हमको प्रूफ ये करना है कि ये इरेशनल नंबर है, ठीक है। अब कैसे प्रूफ करेंगे, हम लोग के पास ये क्लियर है ये वाला स्टेटमेंट आपको कि अगर ये रैशनल नंबर होगा तो ये इक्वल हो जाएगा पी बाई क्यू के फॉर्म में। अब आप क्या करो कि यहाँ से किसी भी एक चीज़ का वैल्यू निकाल दो। जैसे कि मान लो हम लोग को रूट थ्री का वैल्यू दिया हुआ है ना, तो टू को इधर ट्रांसफर कर देंगे तो रूट थ्री इधर बच जाएगा, इक्वल के साइड में पी बाई क्यू रहेगा, ये टू इधर प्लस में था, इधर जाकर के ये माइनस का टू हो जाएगा। अब हम लोग सॉल्व करेंगे तो इसको ऐसे लिखेंगे root three equal to Q का टेबल हम लोग टू, देखो इसको सॉल्व करने का सिंपल तरीका यही है कि डिनोमिनेटर से इसका मल्टीप्लाई कर दो जो बीच हवा में लटक रहा है, और ऊपर अगर माइनस की साइन है तो माइनस कर दो। तो यहाँ पर पी पहले से ऊपर में है, पी लिख लो, माइनस की साइन उतार लो, क्यू का टू से मल्टीप्लाई होगा तो टू क्यू आ जाएगा, और डिनोमिनेटर में हमारे पास क्यू पहले से है। तो अब हमारे पास पी बाई क्यू जो है, देखो यहाँ पर अगर हम लोग इसको सॉल्व करें तो हम लोग जानते हैं कि पी और क्यू हमारे पास क्या है, नंबर्स हैं, सिंपल नंबर्स हैं, और इनको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये हमारा क्या होगा, एक रैशनल नंबर हो जाएगा। तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि p minus two q divide by q is a rational number, ये हमारा एक रैशनल नंबर है, ठीक है। समझ में आ रहा है रैशनल नंबर क्यों है, क्योंकि हमारा p by q rational number था, जहाँ पर p और q हमारे पास ऐसे नंबर थे जो q हमारा जीरो नहीं था, यानी कि वन टू थ्री फोर या माइनस वन टू कोई सा भी नंबर हो सकता है, नॉर्मल नंबर आप ले सकते हो। तो जब हम लोग इसको भी सॉल्व करेंगे, है ना, तो यहाँ पर आप चाहो तो इसको अलग अलग ऐसे लिख सकते हो ना कि ये p बाई क्यू और फिर माइनस में टू पी, इसको देखो अगर आप लोग अलग से, मैं आपको इसको लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं आपको समझा रहा हूँ कि इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं। ये हमारा रैशनल नंबर क्यू है, मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से क्लियर हो जाए। अगर इसको मैं अलग अलग लिखना चाहूँ तो मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं पी बाई क्यू माइनस में टू क्यू बाई में क्यू ऐसे लिख सकता हूँ ना, क्योंकि डिनोमिनेटर में जो भी है उसको हम लोग अलग अलग करके लिख जा, लिखा जा सकता है, ठीक है। तो हमारा अगर ये एक रैशनल नंबर है, मान लो ये हमारा फोर है, तो यहाँ पर ये भी जो होगा हमारा एक रैशनल नंबर ही तो होगा ना। जैसे हमारे पास q का वैल्यू कुछ भी है, मान लो वन है q का वैल्यू, तो फोर में से हम लोग माइनस कर देंगे, टू वन जा टू और नीचे में वन है, तो यानी कि टू माइनस हो जाएगा, इसका वैल्यू पूरा टू आ जाएगा अगर इसका वैल्यू हम लोग वन ले लेते हैं q का तो। तो ये हमारा क्या निकल कर आ गया, एक रैशनल नंबर आ गया। तो कभी भी किसी भी रैशनल नंबर से किसी दूसरे नंबर को जब माइनस किया जाता है तो हमारा जो आंसर है वो रैशनल नंबर ही निकल कर आ जाता है। Is that clear? तो यहाँ पर हमारा p minus two Q by Q जो होगा वो एक रैशनल नंबर होगा, बट है ना, और ये जो हमारा वो इक्वल किसके है, ये रूट थ्री के इक्वल है। तो अगर ये रैशनल नंबर है तो इसका मतलब ये भी रैशनल नंबर होना चाहिए। तो हम लोग इसको ऐसे लिखेंगे कि इसको आप लोग इक्वेशन नंबर वन मानोगे और लिखोगे from equation one, from equation number one, equation one से हमें समझ में आ रहा है कि अगर ये रैशनल नंबर है तो ये भी हमारा रैशनल नंबर होगा। Root three is a rational number, but लेकिन इट इज़ गिवन दैट, हमें दिया गया था क्वेश्चन में कि root three is a irrational number. ये जो होगा हमारे पास क्वेश्चन में क्या बोला था कि रूट थ्री जो है वो एक इरेशनल नंबर है, ऐसा क्वेश्चन में बताया गया था ना स्टेटमेंट में। तो यहाँ पर आप लिखो कि हमें क्वेश्चन में दिया गया था कि रूट थ्री जो है इरेशनल नंबर है, तो यहाँ पर एक कॉन्ट्राडिक्शन हो जा रहा है कि हम जो है वो एक कॉन्ट्राडिक्शन में आ जा रहा है। इसको आप दो तरीके से एक छोटा सा स्टेटमेंट यहाँ पर लिख सकते हो कि अवर एजम्पशन इज रॉन्ग, इस टाइप से भी लिख सकते हो। दोनों मैं आपको बता देता हूँ। अवर एजम्पशन यानी कि हमने जो अनुमान लगाया था कि ये जो होगा हमारे पास एक रैशनल नंबर होगा, हमने ऐसा अनुमान लगाया था, लेकिन यहाँ पर हमारा ये गलत हो जा रहा है, हमारा अनुमान गलत हो जा रहा है। या फिर आप इसको लिख सकते हो ऐसे जो आपके बुक में दिया हुआ है कि वी अराइव, हम आ गए इन अ कॉन्ट्राडिक्शन, एक कॉन्ट्राडिक्शन में हम आ जा रहे हैं, कॉन्ट्राडिक्शन, ठीक है। कॉन्ट्राडिक्शन का मतलब होता है कि जहाँ पर विरोधाभास, यानी कि कभी कोई जैसे बोल रहा है कि मैं मैगी खाऊंगा, मैगी खाना अच्छी बात है, कोई कहता है मैगी खाना अच्छी बात नहीं है, तो इसको ही कहा जाता है कॉन्ट्राडिक्शन। तो हमने यहाँ पर देखा कि रूट थ्री तो हमारा एक तरह से रैशनल निकल करके आ रहा था, लेकिन क्वेश्चन में कहा गया है कि ये इरेशनल है, तो इसको ही कहा जाता है कॉन्ट्राडिक्शन। तो आप इन दोनों में से कोई भी एक स्टेटमेंट लिखिएगा एग्जाम में, दोनों लिखने की जरूरत नहीं है, हाँ, ये दोनों में से कोई एक लिखिएगा और उसके बाद बता दीजिएगा कि इसलिए हमारा जो नंबर दिया हुआ था टू प्लस रूट थ्री वो क्या होगा, एक इरेशनल होगा, is an इरेशनल नंबर। तो इस तरीके से आपको एकदम डिटेल में लिख लिख करके समझाना है, सॉल्व करना है। मेन इसमें लिखने का ही खेल है, बाकी सॉल्व करना तो बहुत आसान है। मैं एक बार जल्दी से आपको फिर से समझा देता हूँ, फिर हम लोग आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको और अच्छे से क्लियर होगा। पहले तो आप मान लोगे कि जो नंबर दिया हुआ है वो एक रैशनल नंबर है, ठीक है, और अगर वो रैशनल है तो वो पी बाई क्यू के फॉर्म में होगा। अब यहाँ से आप क्या करो कि जिसका भी वैल्यू दिया हुआ है, क्वेश्चन में रूट थ्री का वैल्यू दिया था ना, तो दूसरे नंबर को उधर ट्रांसफर कर दो और इसको सॉल्व करो। तो अगर पी बाई क्यू हमारे पास रैशनल है तो ये भी क्या हो जाएगा, एक रैशनल हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि मैंने आपको ये चीज़ समझाई दिया यहाँ पर, ये आपको लेकिन एग्जाम में बनाने की जरूरत नहीं है, ध्यान रखना, बस मैंने आपको समझाया था कि ये रैशनल क्यों होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कि ये वाला हमारा रैशनल नंबर है और इसीलिए इक्वेशन नंबर वन से हमारा रूट थ्री भी जो होगा वो एक रैशनल नंबर हो जाएगा। लेकिन हम लोग को क्या पता है, क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि रूट थ्री एक इरेशनल नंबर है, तो इसका मतलब कि जो हमने माना था रैशनल नंबर ना, वो हमने गलत माना था, हमारा जो अनुमान था, हमारा जो एग्जम्पशन था वो गलत था। या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो कि हम अब एक कॉन्ट्राडिक्शन में आ जा रहे हैं, एक विरोधाभास में आ जा रहे हैं, इसीलिए जो टू प्लस रूट थ्री होगा वो एक इरेशनल नंबर होगा। बस यहीं पर आपका खेल होता है खत्म, यानी इस क्वेश्चन का खेल खत्म। आई होप आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया क्वेश्चन नंबर फाइव। चलिए कुछ क्वेश्चन और सॉल्व करते हैं ताकि डाउट एकदम अच्छे से क्लियर हो जाए कि मेथड क्या यूज़ करना है आपको। तो देखो सिक्स वाले में भी सेम नंबर है, बस वहाँ पर टू प्लस था और यहाँ पर फोर माइनस रूट थ्री दिया हुआ है। तो जैसा हमारा प्रोसेस पिछला वाला क्वेश्चन में था सेम वही प्रोसेस करेंगे। मान लेंगे कि ये हमारे पास क्या है, एक रैशनल नंबर है, तो अगर ये रैशनल नंबर है तो फोर माइनस रूट थ्री का जो वैल्यू होगा वो इक्वल हो जाएगा पी बाई क्यू के, ठीक है। जो जो स्टेटमेंट मैंने पिछले वाले क्वेश्चन में लिखा है सेम आपको उसी टाइप से प्रैक्टिस करते वक्त इनको लिखना है। जितना बार आप लिखते जाओगे उतने आपके दिमाग में फिट हो जाएगा इसको कैसे लिखा जाता है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से रूट थ्री का वैल्यू अपने को दिया हुआ है तो हम लोग रूट थ्री को इधर ही रहने देंगे। बस ध्यान देना कि इस बार ये माइनस में है तो माइनस रूट थ्री इक्वल को साइड में पी बाई क्यू माइनस में ये फोर हो जाएगा। ये प्लस का फोर था ना, इसके लेफ्ट में कोई भी नहीं साइन है, यानी कि ये प्लस का फोर है, इधर जाकर के माइनस का फोर बन जाएगा। सॉल्व करो इसको जल्दी से, minus root three equal to हो जाएगा हमारा, इसके ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो पी माइनस में फोर क्यू डिवाइड बाई में क्यू हो जाएगा। इतना समझ में आ गया। अब लेकिन हमको माइनस रूट थ्री का वैल्यू नहीं दिया है ना, हमको प्लस रूट थ्री का वैल्यू दिया है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से माइनस की साइन को बाहर निकालेंगे, या कह लो कि माइन, देखो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको आप लोग ना दो तीन तरीके सॉल्व किया जाता है। कई बार टीचर लोग इसको डायरेक्ट आपको समझा देते हैं कि माइनस की साइन को यहाँ से कॉमन ले लो, यहाँ से कॉमन ले लो, फिर डायरेक्ट कट कर दो। दूसरा तरीका क्या है कि अगर हमारे पास माइनस रूट थ्री लिखा हुआ है तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं ना, minus one multiply root three, और ये जो माइनस वन है इसका हम लोग इधर ट्रांसफर कर देंगे, तो इधर ये मल्टीप्लाई में इधर आकर के डिवाइड में हो जाएगा, यानी कि ये पूरा का पूरा इधर का साइन चेंज कर देगा, ये माइनस वन इधर जा करके। समझ में आया कैसे होता है? चलिए मैं आपको समझाता हूँ क्या होता है। एक्चुअल में जब हम लोग यहाँ पर से इसको माइनस को कॉमन लेने का बात कहते हैं ना, तो ये ऐसे हो जाता है, माइनस की साइन बाहर चली जाएगी, इधर से हमारा माइनस रूट थ्री हो जाए, सॉरी रूट थ्री हो जाएगा। इक्वल की साइड भी हम लोग क्या करेंगे, माइनस की साइन को बाहर निकाल देंगे, तो यहाँ पर हमारा जो प्लस का फोर पी था ये माइनस का पी हो जाएगा, क्योंकि माइनस और माइनस प्लस पी होता है।
ये माइनस फोर क्यू जो है ये प्लस का फोर क्यू हो जाएगा, क्योंकि हमारा लाना क्या में है, माइनस में लाना है ना एक्चुअल में, तो हमने माइनस की साइन अगर बाहर लिखी है तो अंदर प्लस करना पड़ेगा, तभी तो माइनस और प्लस माइनस होगा हमारे पास। नीचे में जो क्यू है इसको एज इट इज़ रहने दो। तो टीचर लोग क्या कहते हैं, इसको ऐसे आप लोग कट कर दो, तो माइनस और माइनस आपस में कैंसिल हो जाता है। लेकिन एक्चुअल में क्या होता है कि यहाँ पर एक माइनस वन है और ये माइनस वन, तो माइनस वन इधर जाकर के डिवाइड में हो जाएगा, तो ऊपर का माइनस वन और नीचे का माइनस वन आपस में कैंसिल होते हैं। तो ये एक्चुअल में इसका मेथड होता है। तो यहाँ से हम लोग उतना नहीं समझना है, मेन ये समझना है कि रूट थ्री का जो वैल्यू है वो माइनस पी प्लस में फोर क्यू, या फिर इसको आप लोग अगर अच्छे से लिखोगे तो प्लस वाले को पहले लिख दो, फोर क्यू को पहले लिखो और माइनस में पी को बाद में लिख दो, और नीचे में जो क्यू है इसको उतार दो। तो ये हमारा रूट थ्री का वैल्यू इतना आ गया। अब हमारे पास ये जो है एक रैशनल नंबर है, तो आप लोग इसको ऐसे ही लिखोगे पिछले बार की तरह कि four Q minus P divide by Q is a rational number, ये हमारा एक रैशनल नंबर है। तो इसीलिए हमारा अगर हम लोग इसको इक्वेशन नंबर वन मान लें तो from equation one, from equation one अगर ये रैशनल है तो रूट थ्री भी एक रैशनल होगा, तो root three is a rational number. But हमको दिया क्या गया है भाई, दिया ये गया है कि रूट थ्री क्या है, एक इरेशनल नंबर है। सो, हम लोग अब कहाँ पर आ गए, कॉन्ट्राडिक्शन में आ गए। तो यहाँ पर फिर वही चीज़ लिखोगे, so we arrive in a contradiction, हमारा एक विरोधाभास हो जा रहा है। हमने इसको रूट थ्री को यहाँ पर रैशनल प्रूव कर दिया, लेकिन क्वेश्चन में रूट थ्री हमारा इरेशनल दिया हुआ था। यहाँ पर आप लोग लिखोगे कि root but it is given that root three is irrational. जो जो चीज़ें मैंने यहाँ पर लिखी है आपको बार बार लिखना पड़ेगा अगर एग्जाम में आ रहा है तब, ठीक है। मैं यहाँ पर बार बार इसलिए नहीं लिख रहा हूँ ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो यहाँ पर हमारा इसलिए हमको ये प्रूफ होता है, so it is proved that कि हमारा जो फोर माइनस रूट थ्री था वो क्या था, एक इरेशनल था। तो बस मेन आपको मैं ये समझाना चाह रहा था इतना, बस मैं हर बार इतना ही सॉल्व करूंगा, बाकी जो ऊपर और नीचे के स्टेटमेंट है वो आपको सेम टू सेम पहले वाले क्वेश्चन की तरह छाप देने हैं, ठीक है। यानी कि समझ करके थोड़ा सा याद करना है कि कैसे लिखा जाता है, वही इसका मेथड है। बाकी आपके बुक में भी जो मेथड दिया ना इसी से मिलता जुलता मेथड है। चलिए अगला क्वेश्चन सॉल्व करिए। तो देखो यहाँ पर सेवन्थ वाले क्वेश्चन में दिया हुआ है three plus five root two, इसको आपको ये रैशनल प्रूव करना है और ये बता दिया गया है कि जो रूट टू है वो एक इरेशनल है, ये हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर फिर से वही सॉल्व करेंगे, मान लेंगे कि ये हमारा एक रैशनल नंबर है। तो अगर ये हमारा एक रैशनल नंबर है तो यहाँ पर हमारा लेट करके लिख ही देता हूँ कि मान लिया ये रैशनल नंबर है, तो इसका जो वैल्यू होगा वो पी बाई क्यू के फॉर्म में आ जाएगा। अब केवल हमको रूट टू का वैल्यू निकालना है, बाकी चीज़ को ट्रांसफर करना है, तो ये हो जाएगा five root two equal to P by Q minus में थ्री, क्योंकि इधर ये प्लस का थ्री था, इधर आकर के माइनस का हो जाएगा, इसका इसे मल्टीप्लाई होकर के ऊपर माइनस हो जाएगा, तो हो जाएगा five root two equal to P minus three Q, है ना, क्यू का थ्री से माइनस होगा तो थ्री क्यू आ जाएगा और डिवाइड बाय में ये क्यू एज इट इज़ उतर जाएगा। हमको केवल रूट टू से मतलब है तो फाइव को भी ट्रांसफर कर देंगे, तो रूट टू इक्वल टू हो जाएगा पी माइनस थ्री क्यू, और फाइव इधर देखो इसका चिपका हुआ है यानी कि मल्टीप्लाई में, इधर आकर के डिवाइड में हो जाएगा, तो इस क्यू से इसका मल्टीप्लाई कर दो नीचे में, तो ये नीचे में फाइव क्यू बन जाएगा। ओके, अब हम लोग लिखेंगे यहाँ पर कि हमारा ये इक्वेशन नंबर वन है जिसमें p minus three Q divide by में five Q is a रैशनल नंबर। ये हमारा एक रैशनल नंबर है। रैशनल क्यों, ये भी मैंने आपको पहले ही समझा दिया कि p बाई क्यू का वैल्यू आप कुछ भी ले लो, 2 ले लो, 3 ले लो, 4 ले लो, 0 नहीं ले सकते ना, क्योंकि q is not equal to 0। अगर हमने इसको रैशनल माना है तो q 0 नहीं हो सकता। ओके, यहाँ पर आप लिख भी सकते हो is q is not equal to 0 ऐसे, ठीक है। तो अगर आप कोई भी वैल्यू ले, मान लो इसको 1 ही ले लोगे ना, तो जब इसको सॉल्व करोगे तो हमारा एक फ्रैक्शन निकल करके आ जाएगा, चाहे वो प्लस में निकल करके आए चाहे माइनस में निकल करके आए, अगर फ्रैक्शन आ रहा है इसका मतलब कि ये हमारा एक रैशनल नंबर है। तो ये हमारा एक रैशनल नंबर है। सो हमारा अगर इसको इक्वेशन 1 लिए हैं तो फ्रॉम इक्वेशन वन, इक्वेशन 1 से root two is also rational number, ये भी हमारा क्या हो जाएगा, एक रैशनल नंबर हो जाएगा। But it is given that, हमको क्या दिया हुआ है, इट इज़ गिवन, क्या दिया है भाई कि रूट टू जो है वो इरेशनल है, is a sorry is an irrational number, ये हमारा एक इरेशनल नंबर है। तो अब हम लोग कहाँ पर आ गए, एक कॉन्ट्राडिक्शन में आ गए। तो फिर वही चीज़ लिखो, वी अराइव, हम पहुँच गए उड़ करके इन अ कॉन्ट्राडिक्शन, एक कॉन्ट्राडिक्शन में। और अगर एक कॉन्ट्राडिक्शन यहाँ पर उत्पन्न हो जा रहा है, निकल करके आ जा रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा जो 3 प्लस में फाइव रूट टू दिया हुआ है वो क्या होगा, एक इरेशनल नंबर होगा। तो एन इरेशनल नंबर, बस खत्म खेल। मेन आपको बस यही स्टेटमेंट बार बार सॉल्व करके लिखने हैं, आपका आंसर आता चला जाएगा। चलिए जो अगला क्वेश्चन है उसे सॉल्व करें। 8 वाला भी क्वेश्चन सेम टू सेम है। अब जितने भी क्वेश्चन आएंगे लगभग सिमिलर हैं, बस हर बार जो नंबर है वो चेंज किया गया है। यहाँ पर बोल रहा है कि रूट फाइव जो है वो एक इरेशनल नंबर है, तो इसको इरेशनल प्रूफ कीजिए। तो फिर वही काम करेंगे, मान लेंगे कि ये एक रैशनल नंबर है, two plus three root five एक रैशनल है, इसका मतलब कि इसका वैल्यू पी बाई क्यू के बराबर होगा। तो यहाँ पर अब हम लोग इस, अ, रूट फाइव का वैल्यू चाहिए अपने को, क्योंकि इसका ही वैल्यू दिया हुआ है, तो बाकी चीज़ों को एक एक करके ट्रांसफर करेंगे। तो three root five equal to हो जाएगा पी बाई क्यू माइनस में टू, इसका इसे मल्टीप्लाई करके ऊपर में सब्ट्रैक्ट कर दो, तो ये हो जाएगा हमारा three root five equal to P minus में टू क्यू हो जाएगा, और डिवाइड बाई में जो क्यू है वो रहेगा ही। तो रूट फाइव का वैल्यू यहाँ से आ जाएगा हमारा P minus two Q divide by में थ्री इधर जाकर के नीचे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो थ्री क्यू हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा इसको इक्वेशन नंबर 1 ले लो, और सेम टू सेम जो चीज़ आपने देखो भाई यहाँ पर लिखा था, मुझे बार बार लिखने में भी मज़ा नहीं आ रहा है, यही चीज़ आपको यहाँ पर भी लिख देना है कि हमारा ये जो, अ, अ, इस साइड में जो हमारे पास बना हुआ है ना ये फ्रैक्शन, ये इक्वेशन, ये क्या है, एक रैशनल नंबर है, लेकिन इक्वेशन 1 से हमारा रूट फाइव भी एक रैशनल नंबर प्रूफ हो जा रहा है, लेकिन रूट फाइव हमको दिया हुआ है इरेशनल नंबर, हम आ गए कॉन्ट्राडिक्शन में, इसीलिए हमारा ये जो इक्वेशन होगा, ये जो नंबर होगा, ये एक इरेशनल नंबर होगा। खेल खत्म। चलिए अगला क्वेश्चन सॉल्व करें। नाइन्थ वाले क्वेश्चन में हमें थोड़ा सा अलग बना करके दिया हुआ है नंबर, यहाँ पर एक डिनोमिनेटर में 7 भी दे दिया है, कोई दिक्कत नहीं है, जैसे पहले सॉल्व करे थे वैसे ही सॉल्व करेंगे। इसको हम लोग मान लेंगे कि ये हमारा क्या है, एक रैशनल नंबर है, इसका मतलब कि ये पी बाई क्यू के फॉर्म में है। अब यहाँ से हमको रूट टू का जो वैल्यू है ना वो बोला गया है क्वेश्चन में कि रूट टू इज एक, एक हमारे पास इरेशनल नंबर है, ठीक है। तो अगर ये सॉरी आई एन होगा इरेशनल नंबर, ओके। तो यहाँ पर हमारे पास 7 को पहले ट्रांसफर किया जाएगा, तो ये हो जाएगा 3 माइनस में four root two equal to seven इधर जाकर माइनस में हो गया, तो पी बाई में क्यू माइनस सेवन हो जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास 3 minus four root two equal to हो जाएगा पी माइनस में ये देखो इसका इसे मल्टीप्लाई होगा तो ये बन जाएगा हमारे पास सेवन क्यू, ओके। और डिवाइड बाई में जो हमारे पास क्यू है वो तो एज इट इज़ उतर जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमारा क्या बन जा रहा है, ये थ्री बच रहा है ना, तो पहले हम लोग थ्री को ट्रांसफर कर देते हैं इधर। लेकिन एक सेकेंड एक सेकेंड कुछ गड़बड़ कर दिया मैंने, गड़बड़ ये कर दिया बेटा कि यहाँ पर ये सेवन डिवाइड में था ना, तो इधर जाकर ये माइनस उनस में नहीं होगा, मल्टीप्लाई में होगा। वो आदत हो गया ना बार बार ट्रांसफर कर करके यहाँ इधर ले जाओ माइनस कर दो, इसलिए ये गड़बड़ हो गया। कोई बात नहीं, दोबारा से करते हैं। थ्री माइनस में four root two divide by seven equal to P by Q है, ओके। सेवन इधर जाएगा तो ये हमारा एक्चुअल में ये डिवाइड में इधर जाकर मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो three minus four root two equal to seven P हो जाएगा, क्योंकि इधर डिवाइड में इधर जाएगा न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई होगा, तो सेवन का पी से मल्टीप्लाई करोगे सेवन पी बन गया और नीचे में क्यू रह जाएगा। अब थ्री को ट्रांसफर कर दो तो ये बचेगा माइनस फोर रूट में टू इक्वल टू साइड में सेवन पी बाई में क्यू, और ये थ्री इधर प्लस में इधर आकर के ये थ्री माइनस में हो जाएगा। ध्यान रखना कि नंबर के लेफ्ट में जो साइन होता है वो उसका कहलाता है, तो इसके लेफ्ट में कोई भी साइन नहीं, प्लस के साइन है तो इधर आकर के माइनस हो जाएगा। इसको थोड़ा सॉल्व करते हैं, उसके बाद माइनस फोर को ले जाएंगे, तो माइनस फोर बाई में sorry root two equal to हो जाएगा सेवन पी, थ्री का क्यू से मल्टीप्लाई होगा तो थ्री क्यू आ जाएगा ऊपर में, और नीचे में जो क्यू है वो तो रहेगा ही। अब हम लोग माइनस फोर को भी इधर ट्रांसफर कर देते हैं, तो हमारे पास बचेगा क्या, रूट टू बच जाएगा इधर, इक्वल की साइड में सेवन पी माइनस में थ्री क्यू है, डिवाइड देखो ये फोर इधर मल्टीप्लाई में इधर आकर के क्यू के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, डिवाइड नीचे में हो जाएगा, तो ये बन जाएगा हमारा फोर क्यू। तो अब यहाँ पर मैं माइनस की साइन को लगा भी सकता हूँ क्योंकि यहाँ पर ये आ चुका है डिनोमिनेटर में, लेकिन हम क्या जानते हैं कभी भी डिनोमिनेटर में माइनस के साइन को नहीं लगाया जाता है स्टैंडर्ड फॉर्म में। उसी माइनस की साइन को अगर डिनोमिनेटर में भी माइनस की साइन है ना तो उसको बीच में लिखा जाता है या तो न्यूमरेटर में लिखा जाता है। तो मैं क्या करूँगा, ऐसे ब्रैकेट लगा करके इस माइनस की साइन को बाहर लिख दूंगा, ठीक है। अब इसके वजह से क्या होगा कि हमारा सारा का सारा साइन चेंज हो जाएगा, ये बन जाएगा root two equal to minus और प्लस माइनस सेवन पी हो जाएगा, माइनस और माइनस प्लस का थ्री क्यू हो जाएगा, और डिवाइड बाई में हमारा जो फोर क्यू है वो तो रहेगा ही। इतना समझ में आ गया। अब हमारे पास आप लोग चाहो तो इसको अच्छे से लिख सकते हो, ये थ्री क्यू प्लस में है तो इसको पहले ले आओ और ये माइनस सेवन पी को बाद में लिख दो, और डिवाइड बाई में जो फोर क्यू है उसको एज इट इज़ उतार दो। तो ये हमारे पास एक रैशनल नंबर है, इसका मतलब रूट टू भी रैशनल नंबर हो जाएगा, लेकिन हमें रूट टू दिया हुआ है इरेशनल नंबर, इसका मतलब हम लोग कॉन्ट्राडिक्शन में आ जा रहे हैं, हमारा जो अनुमान है वो गलत हो गया, इसीलिए रूट टू जो होगा, यानी रूट टू बोल रहा हूँ, ये पूरा का पूरा जो हमारे पास नंबर दिया हुआ है ये पूरा एक इरेशनल नंबर हो जाएगा। समझ में आ गया। बस यहाँ तक आपको सॉल्व करना है, बाकी जो चीज़ें मैंने आपको सेवन वाले क्वेश्चन में लिखवाई है जैसे जैसे वैसे आपको यहाँ पर भी उतार देना है। चलिए अगला क्वेश्चन सॉल्व करें। तो देखो यहाँ जो टेंथ वाला क्वेश्चन है ये टू थाउजेंड टेन CBSE में आ भी चुका है एक बार, तो इसको ध्यान से समझना, वैसे ही सॉल्व होगा, समझने वाली कोई चीज़ नहीं है। अगर आपने पिछले वाले क्वेश्चन समझ लिया तो ये भी बन जाएगा, मान लेंगे। चलो इसमें मैं पूरा लिख ही देता हूँ, let five by sorry five minus two root three is a rational number. हम लोग मान लेते हैं कि ये रैशनल नंबर है, सो ये हमारा जो वैल्यू होगा इसका ना वो इक्वल हो जाएगा p बाई क्यू के, जहाँ q हमारा जीरो नहीं है। यहाँ पर आप लिख सकते हो q is not equal to zero, okay. तो अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से हमको रूट थ्री का वैल्यू निकालना है क्योंकि रूट थ्री का वैल्यू हमको इरेशनल दिया हुआ है। एक एक करके ट्रांसफर करते जाओ, तो minus two root three equal to हो जाएगा पी बाई में क्यू, और ये जो फाइव इधर प्लस में था इधर जाकर के माइनस में हो जाएगा, तो minus two root three equal to हो जाएगा, यहाँ पर इससे मल्टीप्लाई होकर के पी माइनस में फाइव क्यू और डिवाइड बाई में हमारा क्यू आ जाएगा। माइनस टू को इधर ट्रांसफर करेंगे तो ये अपना पूरा माइनस लेकर के आ जाएगा, तो रूट थ्री इक्वल टू हो जाएगा p minus five q divide by में यहाँ पर ये टू कैसे मल्टीप्लाई होगा तो टू क्यू हो जाएगा, लेकिन चूंकि माइनस लेकर के आ जाएगा तो हम लोग क्या करेंगे, सारे नंबर का ध्यान रखना कि केवल यहाँ पर आपको माइनस नहीं लगाना है, इस माइनस की वजह से सारे अंदर के वैल्यूज़ चेंज हो जाते हैं। तो ये हो जाएगा हमारे यहाँ से root three equal to minus p, क्योंकि माइनस और प्लस माइनस होता है, और minus minus plus five q और डिवाइड बाई में हमारे पास two q as it is हो जाएगा। ओके, तो अब हमारे पास जब इस तरीके से आ गया तो आगे पीछे आप इसको करके लिख सकते हो, प्लस वाले को पहले और माइनस वाले को बाद में। तो बस इतना ही आप लिख दो इसको, फाइव क्यू माइनस में पी डिवाइड बाई में टू क्यू। अब हम लोग जो पहले लिखते थे जो स्टेटमेंट वही यहाँ पर भी रिपीट करेंगे। इसको मान लेंगे इक्वेशन नंबर वन और यहाँ पर लिखेंगे कि फाइव क्यू माइनस में p divide by two q is a rational number, ये हमारा एक रैशनल नंबर है। तो from equation one, equation number one से हमको ये पता चलता है कि रूट थ्री जो होगा वो भी क्या होगा, एक रैशनल नंबर होगा, is a rational number. But it is given that, it is given that root three is an irrational number, ये हमारा क्या है, एक इर्रेशनल नंबर है। सो, अगर ये हमारा इर्रेशनल नंबर है, वी अराइव, हम अब पहुंच गए, कहाँ पहुंच गए, in a contradiction, in a contradiction, ठीक है। तो अगर हमारा एक कॉन्ट्राडिक्शन हो जा रहा है, विरोधाभास हो जा रहा है, तो इससे हमको ये प्रूफ पता चलता है कॉन्ट्राडिक्शन कब हो रहा है। कॉन्ट्राडिक्शन तब हो रहा है जब हम इसको एक रैशनल नंबर मानते हैं, ठीक है। आप लोग जो आपके बुक एग्जांपल्स में दिया हुआ है वैसे भी लिख सकते हो कि कॉन्ट्राडिक्शन तब हो रहा है when we let या we assume five minus two root three are rational number. जब हम इसको एक रैशनल नंबर मान रहे हैं तब एक कॉन्ट्राडिक्शन हो रहा है। तो इससे ये प्रूफ होता है कि हमारा जो नंबर है five minus two root three वो क्या है, एक इरेशनल नंबर है। तो इज़ एन इरेशनल नंबर, बस इतना ही आपको लिखना है। आई होप आपको बार बार ये मैं रिपीट कर रहा हूँ तो समझ में भी आ रहा होगा। मेन आपको ये सही सॉल्व करना है ना, अगर ये आपने गलत किया तो हो सकता है कि आपके कुछ मार्क्स काट दिए जाएँ वहाँ पर, ठीक है। तो मैं नहीं चाहता कि आपका एक नंबर भी वहाँ पर कटे, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम दे रहे हो आप लोग class 10 का। चलिए अगले क्वेश्चन के पास। तो देखो यहाँ इलेवंथ वाले में थोड़ा सा अलग दिया हुआ है और ये और ज़्यादा आसान बना कर दिया हुआ है। इसमें बोल रहा है कि फाइव रूट टू को आपको प्रूव करना है कि ये हमारे एक इरेशनल नंबर है और रूट टू की जो वैल्यू है वो क्या है, इरेशनल है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, मान लेंगे पहले की तरह कि फाइव रूट टू जो है वो एक रैशनल है और अगर ये रैशनल है तो ये पी बाई क्यू के फॉर्म में होगा। तो यहाँ से हम लोग फाइव को ट्रांसफर कर देंगे, जैसे सॉल्व करते थे ना, बस वैसे ही करना है। तो रूट टू इक्वल टू हो जाएगा हमारा पी बाई क्यू, ये फाइव इधर मल्टीप्लाई में इधर नीचे आकर के फाइव क्यू बन जाएगा। तो अगर पी बाई क्यू रैशनल है तो ये भी हमारा क्या होगा, एक रैशनल नंबर हो जाएगा।
तो हम लोग लिखेंगे कि p बाई में five q is a rational number, ये एक हमारा रैशनल नंबर है। तो हमारा इक्वेशन अगर इसको हम लोग वन ले लें तो फ्रॉम इक्वेशन वन, हमारा इक्वेशन वन से रूट टू जो होगा वो भी क्या हो जाएगा, एक रैशनल नंबर हो जाएगा, क्योंकि ये वाला रैशनल है तो ये भी हमारा रैशनल नंबर हो जाएगा। लेकिन ये हमारे जानते हैं कि हमको क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, रैशनल नहीं दिया हुआ है, तो बस वही जो चीज़ आपने पहले लिखी वही लिख लेना कि but it is given that root two is a irrational number. तो हम लोग कहाँ पर आ गए, अभी कॉन्ट्राडिक्शन में आ गए, तो we arrive in a contradiction, और अगर कॉन्ट्राडिक्शन में आ गए तो इसका मतलब कि ये जो हमारा नंबर है वो एक इरेशनल है, बस खेल खत्म। तो एकदम ये और छोटा बनेगा, आपको इसमें और कुछ नहीं करना है। तो इलेवन वाला सॉल्व हो गया। ट्वेल्व वाले में क्या दिया हुआ है, यहाँ पर रूट थ्री दिया हुआ है इस टाइप से कि वन बाई में रूट थ्री है, इसको आपको इरेशनल प्रूफ करना है। तो यहाँ पर ध्यान दो कि हमारा रूट थ्री जो है वो डिनोमिनेटर में है, तो हम लोग क्या करेंगे, पहले तो इसको न्यूमरेटर में लेकर आएंगे। न्यूमरेटर में लाना आपको मैंने क्लास नाइन में ही सिखाया था कि आपको क्या करना रहता है, डिनोमिनेटर को रैशनलाइज किया जाता है। रैशनलाइज का मतलब होता है कि ऊपर नीचे आप क्या करो, रूट थ्री का मल्टीप्लाई कर दो इस तरीके से। तो हम जानते हैं कि अगर किसी भी फ्रैक्शन में ऊपर नीचे अगर सेम नंबर से मल्टीप्लाई किया जाए तो उस फ्रैक्शन में कोई चेंज नहीं होता है, रूट थ्री और रूट थ्री कैंसिल हो जाएगा। लेकिन इसको करने से फ़ायदा ये होगा ना कि अब मेरा जो रूट थ्री नीचे था वो ऊपर आ जाएगा। देखो रूट थ्री का वन से मल्टीप्लाई होगा तो ऊपर में मेरा रूट थ्री आ जाएगा, नीचे में हमारे पास रूट थ्री और रूट थ्री मिल करके कितना बन जाएंगे, पूरे थ्री हो जाएंगे। रूट का मतलब ही होता है कि उसका पावर आधा हो जाता है, तो आधा थ्री और कह लो आधा थ्री, दोनों मिला करके पूरा पूरा थ्री हो जाएगा और रूट से वो बाहर निकल जाएगा। इसको ऐसे भी लिखते हैं हम लोग, रूट थ्री इंटू थ्री, यानी रूट के अंदर थ्री मल्टीप्लाई थ्री करके लिखते हैं तो वो क्या बनता है, ये मेरा पूरा पूरा थ्री बनता है ना। तो वही चीज़ यहाँ पर हुआ। तो इससे फ़ायदा क्या हुआ, जब हमने डिनोमिनेटर को रैशनलाइज किया तो हमारा जो डिनोमिनेटर में रूट थ्री था वो न्यूमरेटर में आ गया। अब आप इसको ले लो कि मान लेते हैं कि जो हमारा रूट थ्री बाई में थ्री है वो क्या है, एक रैशनल नंबर है, तो इज़ अ रैशनल नंबर। बस यहीं से आप लोग सॉल्व कर लो कि अगर ये रैशनल है तो root three by three equal to P by Q के बराबर हो जाएगा, और अगर ये पी बाई क्यू के बराबर हुआ तो रूट थ्री की वैल्यू निकालने के लिए थ्री को उधर ट्रांसफर कर देंगे, तो root three equal to three P divide by Q हो जाएगा। और यहाँ से फिर वही चीज़ आप लिख लेना जो पहले वाले क्वेश्चन में आपने किया था कि ये हमारा रैशनल नंबर है तो ये भी रैशनल नंबर हो जाएगा, लेकिन ये हमें इरेशनल दिया हुआ है, इसका मतलब कि ये पूरा का पूरा वन बाई रूट थ्री जो होगा वो एक इरेशनल हो जाएगा। तो बस आपको इसमें इस टाइप से अगर कभी भी आए, डिनोमिनेटर में अगर आ जाए हमारे पास रूट वाला वैल्यू, तो उसको आप लोग को क्या करना है, न्यूमरेटर में लेके आना है और उसके बाद सॉल्व करना है। चलिए अगला क्वेश्चन सॉल्व करें हम। तो देखो जो थर्टीन वाला क्वेश्चन है वहाँ पर हमें दिया हुआ है टू बाई में रूट सेवन। तो यहाँ पर नीचे में हमारा रूट सेवन है तो हम जानते हैं इसको फिर से वही करना पड़ेगा, डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करना पड़ेगा। इसके लिए हम लोग ऊपर और नीचे रूट सेवन का मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जब इसका इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये मेरा टू रूट सेवन आ जाएगा और नीचे में हमारा सेवन का मल्टीप्लाई सेवन से होगा, यानी रूट सेवन का सेवन से, तो हमारा पूरा पूरा सेवन बन जाएगा। अब हम लोग इसको ही क्या करेंगे, रैशनल नंबर मान लेंगे। तो two root seven divide by seven is equal to P by Q हो गया। यहाँ से रूट सेवन का वैल्यू निकाल लो इन सभी को ट्रांसफर करके, तो मैं एक ही बार में ट्रांसफर कर देता हूँ, सेवन ऊपर चला जाएगा, टू हमारा नीचे आ जाएगा, तो रूट सेवन इक्वल टू हो जाएगा सेवन पी और ये टू नीचे आकर के टू क्यू बना लिया। तो इस तरीके से हमारा रूट सेवन का वैल्यू निकल गया। अब यहाँ पर फिर वही चीज़ आप सेम टू सेम जो पहले लिखा वही लिख लो कि ये हमारा रैशनल है इसलिए रूट सेवन भी रैशनल हो जाएगा, लेकिन रूट सेवन इरेशनल दिया हुआ है तो ये हमारा कॉन्ट्राडिक्शन हो जा रहा है, और अगर कॉन्ट्राडिक्शन हो जा रहा है तो इसका मतलब टू बाई में रूट सेवन जो होगा हमारा एक इरेशनल होगा। सेम टू सेम काम आपको यहाँ पर भी करना है। इसके बाद वाले में फोर्टीन वाले में हमको दिया हुआ है कितना भाई, थ्री रूट में फाइव, यानी three divide by root five दिया हुआ है। तो बस सेम काम करो, ऊपर में भी रूट फाइव और नीचे में भी रूट फाइव का मल्टीप्लाई कर दो। तो मल्टीप्लाई करोगे तो ये ऊपर में हमारा थ्री रूट फाइव ही रहेगा, सॉरी थ्री लिखा गया गलती से, नीचे में हमारे पास ये फाइव बन जाएगा। तो अब यहाँ से हम लोग को इक्वल कर लेना है इसको p बाई क्यू के, यानी इसको मान लेना है एक रैशनल नंबर, ठीक है। अब रैशनल नंबर मान लिए तो फाइव हमारे ऊपर चला जाएगा, तो ये बन जाएगा root five equal to five P और डिवाइड बाई में थ्री क्यू, इस तरीके से। बस यहाँ पर अब इस तरीके से बन गया है। तो हम क्या जानते हैं, जो स्टेटमेंट हमको पहले लिखना था वही यहाँ पर भी लिखना पड़ेगा, और कुछ है ही नहीं भाई। इस पूरे के पूरे चैप्टर में पूरा सेम टू सेम क्वेश्चन यहाँ पर हमको दिया हुआ है। बस जो हमारे पास लास्ट में क्वेश्चन बचे हुए ना सेवनटीन एटीन, नहीं एटीन तो है ही नहीं, सेवनटीन वाला जो है और सिक्सटीन वाला वो थोड़ा सा दिमाग लगा के आपको सॉल्व करना है, बाकी ये फिफ्टीन वाला भी ईजी सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पर हमको क्या दिया हुआ है एक बार देख लेता हूँ। तो देखो फिफ्टींथ वाले में हमें दिया हुआ है root three plus root five को इरेशनल प्रूव करना है, और रूट थ्री और रूट फाइव जो है ना दोनों हमको दिया भी हुआ है कि दोनों का जो वैल्यू है वो इरेशनल है। तो वैसे तो कभी भी दो इरेशनल नंबर का सम इरेशनल ही होगा, लेकिन अब इसको प्रूव करना है तो कैसे करेंगे, यहाँ पर हम लोग फिर वही करेंगे, मान लेते हैं कि जो हमारा root three plus root five है वो एक रैशनल नंबर है। तो अगर ये रैशनल है तो पी बाई क्यू के फॉर्म में आ जाएगा। अब यहाँ से क्या करो, आप किसी भी एक की वैल्यू निकालो। कैसे निकालोगे, जैसे मान लो मुझे रूट थ्री की निकालनी है तो मैं फाइव को इधर ट्रांसफर करूँगा, तो रूट थ्री इक्वल टू हो जाएगा पी बाई में क्यू माइनस में रूट फाइव। इतना समझ में आ गया। अब आप क्या करो कि इसको पूरा पूरा सॉल्व करने के लिए इसका स्क्वायर कर दो। स्क्वायर क्यों कर रहे हैं अभी आपको समझ में आएगा, पहले इसको आप लोग स्क्वायर कर लो और उसको सॉल्व करना सीखो पहले। तो ये रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, इधर ये पूरा स्क्वायर होगा तो पी बाई में क्यू माइनस में रूट फाइव का स्क्वायर हो जाएगा। तो अब तो ये मेरा केवल स्क्वायर है, तो रूट थ्री का स्क्वायर मतलब क्या होगा, root three into root three होता है, और root three into root three यानी कि थ्री आ जाएगा हमारा पूरा पूरा। लेकिन इस साइड में मेरा ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन गया, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा दो, जो कि होता है ए का स्क्वायर। तो ए स्क्वायर करेंगे तो मेरा पी का भी स्क्वायर हो जाएगा और नीचे में क्यू का भी स्क्वायर हो जाएगा, यही होगा ना, ए का स्क्वायर में ये पूरा पूरा स्क्वायर हो जाएगा। माइनस होता है बी का स्क्वायर, तो बी का स्क्वायर में हमारे पास ये भी पूरा पूरा स्क्वायर हो जाएगा, तो रूट फाइव का स्क्वायर यानी कि फाइव बन जाएगा। और फिर प्लस में होता है हमारे पास टू ए बी, यानी टू का मल्टीप्लाई हो जाएगा ए साथ और ये बी के साथ, तो ए हमारे पास है पी बाई क्यू और बी हमारे पास है रूट में फाइव, तो इस तरीके से इसका मल्टीप्लाई होगा, टू ए बी हो जाएगा। अब हम लोग इसको क्या करेंगे, यहाँ से जो रूट फाइव है ना उसका ही वैल्यू निकालेंगे, क्योंकि रूट फाइव हमको इरेशनल दिया हुआ है, तो बाकी चीज़ों को हम लोग ट्रांसफर कर दो इधर। तो ये हो जाएगा हमारा एक एक करके ट्रांसफर, पहले तो हम लोग सॉल्व कर लेते हैं इधर थोड़ा सा। ये हो जाएगा P square minus Q square, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास माइनस फाइव है, ये बन जाएगा हमारा प्लस में, इसके साथ देखो मल्टीप्लाई हो रहा है, ध्यान रखना, तो ये हो जाएगा टू पी बाई में क्यू और इधर हमारे पास रूट फाइव है, तो इसको ऐसे, ऐसे ही उतार देते हैं, मल्टीप्लाई की साइन को वहाँ पर से गैप करके एज it is इसको उतार दो, ठीक है। अब हम लोग ट्रांसफर करने की कोशिश करेंगे, तो सबसे पहले मैं किसको ट्रांसफर कर लूँ, माइनस फाइव को ट्रांसफर कर देता हूँ, क्योंकि इधर ये माइनस में इधर आकर के प्लस में हो जाएगा। उसके बाद फिर बाकी चीज़ों को मैं ट्रांसफर करूँगा, लेकिन उसमें गड़बड़ मत हो जाए।
हम्म, गड़बड़ तो नहीं होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर ये गड़बड़ जरूर हो जाएगा अगर मैंने इसको क्यू का स्क्वायर नहीं लगाया तो, क्योंकि पहले क्यू का स्क्वायर था, यहाँ पर मिसिंग हो गया था। चलो ट्रांसफर करते हैं, फाइव इधर माइनस में इधर जाकर प्लस में हो जाएगा, तो थ्री और फाइव एट हो जाएगा, इक्वल टू साइड में P square minus Q square बचेगा, प्लस में टू पी बाई में क्यू और रूट फाइव बचेगा। इसको भी इधर ट्रांसफर कर दो, इधर प्लस में इधर आकर के माइनस में हो जाएगा, तो एट माइनस में P square by Q square हो गया, इक्वल टू साइड में टू पी बाई में क्यू और रूट में फाइव हो गया। इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसका इससे मल्टीप्लाई होगा तो एट क्यू स्क्वायर आ जाएगा, माइनस में पी का स्क्वायर हो जाएगा। थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे, और डिवाइड बाई में ये जो क्यू का स्क्वायर है वो रहेगा ही, समझ में आया ना। देखो इसका इससे मल्टीप्लाई किया तो इतना आ गया, माइनस में पी स्क्वायर डिवाइड में क्यू का स्क्वायर इक्वल टू साइड में टू पी बाई में क्यू रूट में हमारे पास फाइव है, ठीक है। अब हमारे पास ये इस तरीके से बन गया। अगर मैं इसको डायरेक्ट ट्रांसफर कर दूँ तो कटपिट होगा, कटपिट तो नहीं होगा, लेकिन रूट फाइव का वैल्यू निकल करके आ जाएगा और हमको बस इसी का वैल्यू चाहिए, तो इसको इधर ट्रांसफर कर दो। ये हमारे न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में है, इधर आकर के उल्टा हो जाएगा, ये हो जाएगा एट क्यू स्क्वायर माइनस में पी स्क्वायर डिवाइड बाई में क्यू स्क्वायर है। ये देखो क्यू जो नीचे था इधर आकर के ऊपर में मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ पर हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं डायरेक्ट क्यू में ऊपर में और नीचे में ये हो जाएगा हमारा टू पी इक्वल टू साइड में रूट फाइव कर दो। अब चाहो तो आप इसको मल्टीप्लाई करके भी दिखा सकते हो, अदरवाइज आप इसको डायरेक्ट भी दिखा सकते हो कि हमारे पास eight Q square minus P square divide by में क्यू स्क्वायर मल्टीप्लाई में क्यू बाई में टू पी, ये क्या है, एक रैशनल नंबर है, इज़ अ रैशनल नंबर, क्योंकि अगर हम लोग पी और क्यू का कोई भी वैल्यू पुट करें वन टू थ्री कुछ भी लिखें और सॉल्व करें तो ये हमारा रैशनल नंबर आ जाएगा। और अगर हम लोग इसको इक्वेशन नंबर वन ले लेते हैं तो इक्वेशन नंबर वन से हमारा रूट फाइव भी जो है वो क्या हो जा रहा है, एक रैशनल नंबर हो जा रहा है। तो from equation one root five is a rational number, ये हमारा रैशनल नंबर हो गया। बट हमको दिया क्या गया है, इट इज़ गिवन, हमको दिया हुआ है कि रूट फाइव जो है वो एक इरेशनल नंबर है, तो इज़ एन इरेशनल नंबर। तो हम लोग यहाँ पर क्या में आ गए, कॉन्ट्राडिक्शन में आ गए। So we arrive in a contradiction, ठीक है। और अगर कॉन्ट्राडिक्शन में आ गए हैं इसका मतलब कि हमारा आंसर गलत है, यानी कि हम लोग जो इसको रैशनल नंबर माने वो बिल्कुल गलत माने हैं। हमारा जो नंबर दिया हुआ था root three plus root five वो क्या होगा, एक रेस इरेशनल नंबर हो जाएगा, तो इज़ एन इरेशनल नंबर। तो मेन आपको फोकस करना है कि रूट फाइव या रूट थ्री किसी के भी एक का वैल्यू निकालने में। अगर मान लो मैं यहाँ पर से इस रूट फाइव को ट्रांसफ़र नहीं करता, मैं थ्री को ट्रांसफ़र कर देता, तो हमारा इधर से रूट थ्री का वैल्यू निकल करके आ जाता, और रूट थ्री भी हमको इरेशनल ही दिया हुआ है। तो अगर आप इसको ट्रांसफ़र ना करके रूट थ्री को ट्रांसफ़र करोगे ना तो भी गलत नहीं होगा। आप लोग का लास्ट में जो जैसे यहाँ पर मेरा रूट फाइव आया है ना, यहाँ पर आप लोग का रूट थ्री आ जाएगा, और उससे भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि क्वेश्चन में हमको रूट थ्री भी दिया हुआ था कि वो भी एक इरेशनल है। अगर एग्जाम में कंफ्यूज करने के लिए स्टेप से आ जाए कि बस बस बोल दिया आपको कि रूट फाइव जो है ना केवल वही एक इरेशनल है, रूट थ्री के बारे में आपसे कुछ ना कहा जाए, तब आप लोग क्या करोगे, मेरा वाला मेथड यूज़ करोगे सेम टू सेम और रूट फाइव का वैल्यू निकालोगे। और अगर बोला जाए कि दोनों इरेशनल है तो दोनों में से आप किसी का भी वैल्यू निकाल सकते हो। तो आई होप आपको Question Number 15 तक अच्छे समझ में आ गया होगा। अब जो दो क्वेश्चन बचे हुए हैं उनको मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा डिटेल में, ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर रहे और केवल आप ट्रू और फॉल्स रट करके ना जाएँ, समझ करके जाएँ। Thank you for watching.